हेलो एब्रीवन, वेलकम तु नोलेज उर्ड इस लेक्चर में हम देखेंगे मल्टिप्लिकेशन ओफ इंटीजर्स इसमें आज़े बढ़ने से पहले मैं आपको साइन क्वेंशन बता रहता हूं यह साइन क्वेंशन मैनस मैनस इंटू मैनस is plus, plus into plus is plus, plus into minus is minus and minus into plus is minus. आई देखते हैं, सबसे पहले, multiplication of a positive integer and a negative integer. मतलग, एक positive और एक negative integer का product. एक positive integer है, हमने मान लिया, एक हमारा एक positive integer है और b, मैनस b हमारा एक negative integer है. तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, मैनस a into b. इसको फिर हम ऐसे भी लिख सकते हैं, अब example के तौर पर देखे लो, हमने a को 2 मान लिया, मैनस b को मैनस 3 मान लिया. यहाँ पर a के जगा हमारा 2 आ गया, और b के जगा 3 आ गया. मैनस हमने bracket के बाहर लिया, a की value 2, b की value 3, मैनस 6 हमारा answer आ गया. यहाँ जब हम एक positive integer और एक negative integer को multiply करेंगे, तो हमारा जो output होगा, वो negative होगा. अब देखते हैं, multiplication of two negative integer, दो negative integer, सेम तरीके से हमने मान लिया, एक मैनस a, दूसरा, मैनस b. तो यहाँ क्या होगया? मैनस a, इंटू मैनस b. मैनस इंटू मैनस, प्लस. तो प्लस, a इंटू b, simple. फिर हमने यहाँ, a को 2, b को 3 मान लिया, 2 इंटू 3, 6. multiplication of two negative integers. तो यहाँ से हमें conclude कर सकते हैं, कि जब दो negative integer multiply होंगे, तो उनका जो product होगा, वो positive होगा. आईए अब हम देखते हैं, multiplication of three or more negative integers. उस case में output क्या होगा? जब 3 या 3 से ज़्यादा integers होंगे. मान लिया जाए, हमने मान लिया जैसे कि 3 integers हैं, तबको हमने same मान लिया, minus 1 into minus 1 into minus 1. तो यह क्या होगया? minus 1 into minus 1, plus 1, plus 1 into minus 1, minus 1. फिर हमने लिया 4 integers. 4 negative integers हमने लिया. minus 1 into minus 1, plus 1, plus 1 into minus 1, minus 1, minus 1 into minus 1, plus 1. तो यह कौन सा वालक के से? जब हमने 3 integers लिया. और यह कौन सा के से? जब हमने 4 integers लिया. तीन हमारा क्या है? odd. और जो हमारे यहां 4 integers वाला जो केस है, यह 4 क्या होता है? event होता है. तो यहां से हम एक conclusion ड्रॉ कर सकते हैं, कि जब भी event number of integers, event number of negative integers जब भी multiply होंगे, तो जो उसका output आएगा, वो हमेशा positive होगा. और अगर odd number of negative integers multiply हो रहे हैं, तो उनका product हमेशा negative होगा. ठीक है? आप सब लोगों को समझ में? इसके basis पर आप exercise के questions कर सकते हैं. इस lecture में इतना ही है. अगले lecture में हम देखेंगे properties of multiplication of integers. Thank you.